अर्थाद जो जीवन में बिद्धियां का पती जो बिद्धियां जानते हैं उनके हम साहरा लेना चाहिए उनके हम मारदर्शन लेना चाहिए थोड़ाशा रामचे रित्मानस में जाओ शुग्रीव शुग्रीव रिष्य मुठ परवत के उपर रह रहे हैं काराण बाली के द्वरा प्रताडीत को में बाली वोत अभी मानी क्रोधी द्व्यक्ति है माराज दरदर भटक रहा है तो रिश्यमुक परवत के जो रहस्य है बाली को भी पता है और सुग्रिव को भी पता है क्या है रहस्य है बाली अपने बलवान के अभिमान से मतंग रिशी में जो रिश्यमुक रहते थे वो जाते थे और को पेड़ को हिलाते थे और उनके सामन को कहीं फेक लेते थे बहुत उपद्रव करते थे मतंग रिशी ने अभिशाफ दे दिया इस परवत के उपर आओ गए तुमारा धड़ से सीर अलग हो जाएगा बाली को पता था इसलिए जा नहीं रहा है मरेगा हो सुग्रिव को भी पता है इसलिए वो यहीं पर रहा है कि बाली आ नहीं सकता है मगर उनने औरे किया हनुमान जी को छोड़ा नहीं हनुमान जी साथ दिया सुग्रिव का तो इंद्र दिमने के पास भी विद्यापती है उननने कहा कि आप राजा है आपको जाना नहीं चाहिए पहले हम जाते हैं तो जीवन में इस प्रकर के विद्यापती जो विद्या के ग्याता है अनुमान जीवी विद्या के ग्याता है तो उनके शरण में रहा है शुक्रिव और यहां पर भी इंद्र दिमन्न हमारे जिवन में भी ऐसे होना चें शरण में होना चें कोई ग्याता तो भी विद्यापती आते हैं दर्षन करते हैं व्पर्वजरम के भागया है यह उरिज्ञ भगवान को दर्षन किया बाद में तो जो बनाया गया है उऊह होगे जोरुलー उस समय उरिज्ञ जो दर्शने वो इंद्र दुम्ना नहीं कर पाए क्योंकि लक्ष्मी ने पहले बता दिया था ब्रह्मा और यम्राज को यह जो रूप है यह अद्रिश्य हो जाएगा इंद्र दुम्ना खुद बनाएगी एक दारू समत पन्नहा चतुर्धास संभविष्यते तो बीद्यापति का भाग्या है विश्वमस ने देखा नहीं दिखाऊंगा ब्रह्मान पविशाफ हो सकता है दुखी हो सकते हैं राजा आकरमन कर सकता हैं दिखाऊंगा भगवान अद्रिश्य हो जाएगा मेरी जो परंपरा है, मेरी जो दिनचरिया है, मैं जो कर रहा हूँ, बंचित हो जब, और मुझे लेकि कुछ फाइदा भी नहीं है, कथा में, जेस समय अद्रिश्य हो जायते हैं, विश्व विश्व रुखते नहीं, अपना सरीर को त्या करते हैं, फिर रामयना आई है, सबरी दर्शन करते हैं, भगवान राम का, जोटा फल खिलाते हैं, और वो प्रसिद्ध भजन भी हो गया, राम आएके, आएंगे, मेरी जोपड़ी का भाग फुल जाएगा, उस सबरी के लिए जिसने पहले गाया है, मनोज मुनसिर के भजन है, और नटियर ने गाया, और श् विस्तर ने भी गाया, तो प्रसिद्ध हो गया, और जब टी-एम टूटर दे दिया, तो कहना ही क्या बाद है, तो भगवान स्रे राम जोपड़ी में आ गया, जोटा बेर खा लिया, नवदा भक्ति कही, अब हम लुदियान में नवदा भक्ति बोल रहे थी, ये लोग थे पान देन का समय था, उसके बाद शरीरे इत्याग कर दिया, सबरे, यहाँ पर भी ऐसे, विश्वा मुस्तर पर फिर कथा ही ने, वो आएगा अगे बढ़ेगा, अब ही विद्यापती दर्सन करके गए, विश्वा को सु जानते हैं, अब अपना सुनने में ध्यान रुख इदर दर माइंड मत करो, हो गया, विश्वा सु जानते हैं कि राजा आएंगे और भगवान दर्श्य हो जाएगे, इसलिए उन्होंने राजा के लिए एक सुन्दर माला दिया, इसलिए सुन्दर माला लगाया गया, इसे भगवान कर लगाया गया था, उन्होंने निकाला और वो माला दिया, उस माला को ले करके राजा, तो आते समय कहते हैं तीन दिल लगा उनको, उज्जे मध्यप्रदेश से जगनाख पूरी निला चली, एक रात उन्होंने रुपपा आदी में, और मने चर्ची कटख में चर्ची का मंदिर देखा, चर्णि का देभी देखा, चितरूत्पल नदी में स्नान किया, महा नदी में स्नान किया, अलग लगतीर थै, फिर लिंग्राज मंदिर आए, कमाम्रग, एकाम्रग कानन भुवनेश्वर आए, फिर उसकत कपतेश्वर, फिर निलाचक परवत, ऐसे वो आए तीन दिल लगा, अब यह कहां जाते हैं तुरन चले गें, एक रात भी वो में पहुंच गें, अब उन्होंने सुन्धर माला दिया, जब माला दिया, तब इस लूप पढ़ना, नाइन नंबर है, माला, माला मुकंद सिरसोन वपा प्रमोदा, लावा धरीकृत सुरद्रमकंत गंदां, अंधीकृता निचयां पवना प्रसारी, गंधप्रणाशित जगत कलुशाम नमामी, कहते हैं कि ये राजा प्रणाम करते हूं, जब माला को दे देते हैं, तो उस माला को प्राप्त करके राजा प्रणाम करते हैं कि मैं उस माला को प्रणाम करता हूं, जो माला के जो सुन्दर, क्या है ये सतेज फूल में, माला मुकुंद सिरसो, अनुपमः प्रमूद, लाभा धरी कृतसुर, द्रमकांत गंधाम, अर्था जो स्कूल में जो सुगंद है, गंद है, वो सुगंद गंद के लोभ के कारण, आक्रिष्ठ के कारण, भौरे ही भ्रमर भी आ जाते हैं, और वो हगवान के वक्षस्तल में, जो स्पर्श किया हुआ, उस माला के प्रती, कभी-कभी लक्ष्मी भी इर्षा करती है, लक्षमी का स्थान पाद में, वो पाद स्पर्श शेवा लक्षमी करती है, वक्षस्तल में माला रहती है, तो लक्षमी भी कहती है कितना भाग्यवान हो माला, अर्थाद उस माला के इतने पुन्या है, उस माला को पेहन करके राजा कहते हैं, कि हम प्रणाम करते हैं, उस माला को आँच अनुभव कर रहे हैं, जैसे भगवान के शुरुप आ गया है, भगवान के स्पर्ष से जो द्रव्या है वो भगवत्मय होई गया, ऐसे इसलिए हम प्रणाम करते हैं, आप देखने हैं गेन रामचेत मानस, कि माला है क्या, जब यह एक फंक्शन होता है, उसमें एक टेक्निकल सब्सक्राइए आज्या माला होता है, जगनात के माला को आज्या माला करते हैं, और अभी जो वर्णन हैं, रामचेत मानस के रहायन के प्रष्वं को याद करी, बाली और सुगृव का युद हुआ, अब बाली और सुगृव का जो युद हुआ, बाली ने माला, युद करने के लिए हों, उससे, कि एक बनवासे को मित्रता बनायो, युद सुगू हुआ, ऐसे मिन सुगृव ऐसके सूग्रीव क отлич रहे ना सुन्दरकांद उसके बाद है अनुमान का चरीम किस्के इंदीबए। सुग्रीव का चरीम वितना दूरगुन वताएगे भर बिलाश में हैं यह सब हमारे बारे मां सुन्दरकांट ह appearing कि अधार से शिव तक मगर सुग्रिव के एक ही गुण है पिशेश कुण है उसे ने हनुमान को छोड़ा रहे हैं हनुमान के बाते सुनता गया उनको मानता था इसलिए भगवान को हनुमान लेक्या है सुग्रिव के पास कि जिवी ही दुर्गुन रहे है कि मगर वो सट्सन्थ नहीं छोड़ता है घुरु की बाते नहीं छोड़ता है तजनना वो धन्य है वो करना चाहिए जिवन में सत्सन छोड़ना नहीं चाहिए गुरु की बाते नहीं छोड़ना चाहिए सुनना चाहिए ये सुगरिव किया सब माफ सब दर्गुन अब चलिए अब जो मेंद माला की बाते आ रहे है अब युद्धो हुआ गदा मारा और उसके बाद हार गया आके सुगरिव कहता भगवन के क्या बाते इद अब कौन वहां खड़े हुँच आते आना चाहिए ले खड़े ना चाहिए बंध है क्या हार जोग गया और सुगरिव कहा क्या भगवन आपने मुझे भेजा और बड़ा मुश्किल तो हो गया मैं हार गया आपने कुछ ने किया भगवान ने कहा बात ये है तुम दोनों का जो सुरुप समान है पता नहीं चला कि कौन सुगरिवे और कौन बाली है ये क्या बात है अब भगवान को किसी ने इस पात पर आपकी अधालत के ओपर खड़ा कर दिया और किसी ने कोन रज़त सर्माई खड़ा करेगा भगवन आपका नाम है सर्वग्या आप भगवान है आप दाली को उने और सुगरिव को उने नहीं जन पाये और बोल रहे हैं कि मैं नहीं जन पाया ये तो बात गलत है तो भगवान सचमुद जानते थे मगर वो लीला कर रहे हैं क्या सुगरिव के अंदर भी थोड़ा सा था हम कर लेगे हम युद्ध कर लेगे और भगवान के जमतकार को देख करके नमसकार किया था मगर जीवात्मा है ना भूल जाता है तो भगवान की बिशेश क्रपा चाहिए बार बार देखो बताई जा रही है हर काने में हर कथा में अर्जुन के लिए भगवान के क्रपा चाहिए तो भगवान कहते है मैं पहचान नहीं पाया एक शुग्रिव की बाते हैं, जितना वे दुरुबल हो, वो अपने आपको मान लेता था कि दुरुबल है। हम लोग दुरुबल हो सकते हैं, हम लोग मानते नहीं कि हम दुरुबल है। हम अभीमानी हैं, और हम मानते नहीं कि हम अभीमानी है। अर्जुन सरल था भक्ति मैं भक्त था शुक्रीव दुर्गुनियुक्त था और बोलता था प्रभुमें दुर्गुनियुक्तु क्या करें आपकी जो मया है वो मुझे तैसे फसा दिया है खुद माल लेते थे लक्ष्मन जैसे भी अक्ति क्रोधित होकर क्या आये और माफ कर दिया तो भगवान हसने लगे और क्या काम करते हैं मैं एक माला देता हूं देखा माला आई माला पेना देता हूं और इस माला के करन मुझे पेचान पता चल जेगा तुम सुग्रिव हो छोड़ करके उसको भगवान पेना दिया सुग्रिव खोस हो गए इस कारत क्या सुनो जब तक जीवन में भगवान के कृपा आपको प्राप्त नहीं हुए आप भगवान के आद्मे हो जैसे अभी मैंने केप दिया इसलिए कि आप एक ग्रूप के हो कि समझना चाहिए कैलाश आश्रम रिशिकेश के महामंडलेश्वर विद्यानन्दगीरी है अभी नहीं है सरीर समाध्य हो गया दो हजार में जब हमलों के कंफरेंस मुंबाई में हुआ था चिनमा मिशन को आयते हैं उन्होंने एक सुंदर बाते कई हैं उनके जो गीता है वो रिशिकेश शिवानांद आस्रमें अठारा दिन के प्रवस्चन था उसमें था मैंने पढ़ा था क्या कहते हैं कि दो प्रखर के कुट्टे होते हैं थोड़ा एक जैप पोला कुट्टे के बारे में सुचते ही गड़ड़ मत समझना एक बर पी-म ने कहीं कुट्टा बोल दिया तो फिर गटना गड़ गई थे ने दो हजार उनिस वह चोदा में कुट्टा बल दिया पिल्ल उनिस आए अच्छा है कि में उनिके एक जेम्फल बता राया है दो प्रकरगे कुट्टे होते हैं एक इस ट्रेट डॉंक, ट्रेट डॉंक, ट्रेट जिसके अंदर कोई बेलट में होता है तो जो सरकारी लोग आते हैं ना तो वो एक गड़ने के लिए एक नेट रहता है एं जो किसी का pet dog तो वो सरकारी लोग छोड़ देते यही उसको pet dog को भी छोड़ देते अपने जो कोलोनी है उसमें छोड़ देते वो अपने आप वपस आ जाता है कल की कहानी जैसी गाय जैसी तो सरकारी क्या करता है आदमी जिसके पास ठीता नहीं है बेल्ट नहीं है, उसको पकड़मे है. जिसके पास बेल्ट है, उसको छोड़ देते हैं, यह मरास्वी जो आएंगे, दिखेंगे इसके पास बेल्ट है क के नहीं है? हम लोग के पास है? सब के पास आएगे तो देखेंगे यह बेल्ट है कि नहीं है नहीं है पकड़ो जल्दी पकड़ो बांधू अगर बेल्ट है तो जुक कर के लेके जाएगे जाना तो ही मगर बड़े अफिसिल जाएगे ये बेल्ट क्या होता है भगवत के करपारुपप माला गुरु से दिक्षा यह दिक्षा है बेल्ट है ग्यान ही बेल्ट है तो यह कता है कितना सुंदर बता है एक्जम्पल अच्छा लगता है अरता है हम कहीं से किना जुड़ जाना चाहिए येस आप बोल सकते हैं मैं चिन्मे मिश्ण का बेल्ट पेना हूँ मैं उपनिश्यत का बेल्ट पेना हूँ मैं आप लोगों भी बोलता है ना पता है मैंने आठ कैम पेटरें किया कोई बोलता है ने मैं चार पांच वाग पे कैम पेटरें किया मिला करके है ना यही बेल्ट है यह मैं रोज कथा मने सुनता हूं अनलें बी बीस बनता हूं यह बेल्ट है यह मरास तो आएगे हम लोगों को जाना ही है मगर बड़े ओफीशेल लेकर आए इसे पता है धूब जब सरीर त्याग हुआ थूब शरीर त्याग ने क्या सरीर दूब लोग गे धूब के हाल छोट जो जो रत विमान में चड़ते हैं उत्वर उनका पेर गया नहीं है यह मराज खुद आ गए और पीठ किया और ध्रुग को कहा कि है ध्रुग जी मेरे पीठ के उपर आप पेर रखिये और उसके बाद आप चड़ जाएं कथा सुन्दर है भागुवत के तो है और इसे किया अया है अरत क्या है कि धू अध्रुग जी उख को कि अवी क्या करते हैं पेर में करते है और ऑब धूक क्या करता है यह अपना च्छाथी पर लाभर णते तुम दबा देक हमलों और हमीं धूप बना है, हमारा पेर फिशमे रहना चाहिए, मुरुत्य पार्थाा, मूरुत्य को डरना नहीं चाहिए, क्या बात है, तो जीवन में बेल्ट होना, जीवन में दिक्षा होना, यही माला है, कृपा है इस कृपा को अनुभग करते हैं इंदर दुम्न टपिक में ही यह माला ही दिक्षा है जखाँ आम लोग जब जगन्ना तिरत आये हो वहाँ तो जब निचे है ना, वहाँ पर भी 60-70 लोग है यहाँ पर भागवत वरा में गया था उन्होंने न मज़े संबान दे दिया और वहाँ पर वोई दिक्षा के बारे में, गुरु के बारे में मुझे देख करके बताया संथ की करपा, गुरु की करपा के बारे में जब आप जगन्ना आयेगो आप क्या करते हैं? कुछ ना कुछ लेना चाहते हैं, कुछ ना कुछ रखना चाहते हैं साथ में, ये कर भाव के रूप में आप लेना चाहते हैं, ये ही संबंध बना रहता है, ये ही माला का रूप है, आप रखते हो, दुसरे को देते हो, ये जूर जेता है दो गवान से, अ कुछ गिफ्ट के रुप में खरूज दूसर्कों के दे होगे, पता है कहा से लाये जागनाफ। ये भुटन को मेरे साथ गहते है आशुक कर रहे है। अपने ले ज़रुत हैं होता है, दूसरके ले खरेगते हैं। जुदहता है मारे कहा से भुटन के लाया। ऐसे तो यह फाद इंद्र दमना माला विद्यपति ने माला पेना दिया जब पेना दिया इंद्र दमना वो अनुभव कर रहे है इसलिए बेल्ट की दिक्षा की उनिफर्म की आप देखा जब कोई NCC मिलिटर में जबाब में NCC में बच्पन में या कोई दोती पेनते हो कोई दिक्षा पेनते हो तो आप ओ फिलिंग आता है आप बोटि पहनते हो, कोई कपड़े पहनते हो, कोई चादर पहनते हो, कोई राधा-चा लिखाओ हाए औरगा मंदिर के पास बेटते हो, अलग भावा आप मिलिटरी ड्रेस पहनोगे तो अलग भावा आजएगा, बूट पहनोगे यह करोगे लगänder अस़ां मत्सकर शलिए अब आगे बड़ते, अब जो स्तुति किया, विद्यापती को कहा, आप थंके होंगे, और अब ही चाहिए, कल हम लोग फिर मिटिंग करेंगे, तो सब के साथ उन्होंने मिटिंग शुरु किया, मिटिंग में उन्होंने बताया, पुछा, क्या-क्या देखा बताया, त मैं इसे गया, और कटक तक उतकल प्रदेश तक आया, वहानदी में स्टान किया, संध्या किया, फिर चितरुत्पला, महानदी, चर्चि का देवी, चंडी का देवी ये सो वर्नन है, वोसा दर्शन किया, एक अमरकानन आया, लिंगराज मंदिर में दर्शन किया, उसमें पंडित लोग रुद्र पढ़ते थे, और सब्द हुआ, उसके बाद में यहां आया, फिर विश्वाबसो के बारे में बताया, फिर मैंने दर्शन किया, तब राजा ने कहा, फिर तो हमको जाना चाहिए, वो क्या बुल रहे हैं राजा, एक सुन्दर श्लोक है जो इद्यापती ने वो बता रहे हैं क्या, कि उस भगवान के बारे में श्लोक नमबर दस अविचल रहा है, बढ़िया, भगवान का बारे में वर्णन है, भगवान कैसे हैं, इंद्रनीलमयो देवा, आस्ते चक्रगदादा आस्ते चक्रगदादा एकाशिति अंगुलमिता एकाशिति अंगुलमिता श्वर्णपत्मो परिस्थिता इंद्रदीवा, मयो देवह, वो कैसा है, ना चक्रगदादारह, भगवान विष्णु, चक्र, संक चक्रगदादार, भगवान विष्णु का रुप है, उन्होंने कहा कि ऐसे बेखे हुए है, उनकी मूर्ती है, इंद्रनीलमयो, एका, मारुवल का पत्फर होता है, मिजेश करके सफेद वाला, जहां कृष्ण के, राम के, मुर्ती, अब और कहीं काला पत्थर का, जैसे भगवान राम लाला का, काला पत्थर है, ठीक है, असुंदर बनाया भी उन्होंने, कोई तीन मिष्टरी ने बनाया था, और उन्हों योगर्याज जो है, उनका सिलेक्ट किया गया, जो कमेटी ने सिलेक्ट किया, वो सुंदर है, वो खूद बोल रहे है, मुझे बनाया, और प्रतिष्ठक के बाद ब्रह्मन लोगोंने, जो जीवन न्याज दिया, भरवान अलग ही दिखाए देरे, वही उनके जो दादाजी है, वो हमारे चिन्ममिषंद बैंगलोर के भगवान कृष्ण कालिय मर्दन के मुर्ती अभी भी है, नीलकंत देवस्था है, देवस्थान, कृष्ण देवस्थान, बैंगलोर में, वो उन दादाजी बनाया, बते को क्या सयोग है, छोटा सा लड़का ही है थे, दादाजी सहरुन योगर्याज को छोटे से गोध में बेटा था, भगवान अमारे गुरुदेव ने उसको आस्रिवाद दिया था, वो फोटो वाइरल हुआ है, कितने साल पहले होगा, मेरे उन पचा साल पहले है, चालीस पचाज, आरवा आज वो, वो एके, MBA की स्टूडेंट है, इंजिनियर, नोकरिम कर रहे था, छोड़ दिया, भगवान जिसको सिलेट करना चाते है, उसको सिलेट करेगे, कहा सुग्रिव बेठा हुआ दुर्गोण, और भगवान सिलेट करते है, बाली को, उसी को भगवान उपदेश देते है, नवदा वक्ति क्या है, वो कहते है, मैं कुछ नहीं जानती हूँ, भगवान कहते है, ठीके, नवदा वक्ति सुनो, उपदेश हो गया, और कहते है, तुमारे पास सब कुछ है, यही नवदा वक्ति है, खूद भगवान सिलेक्ट क से ज्यादा तर साउथ इंडिया में देखो कि कोई भी मुर्ती गुरुवायर है तीरुपती है अभी लाला जी है साव काला मुर्ती है और कहें के सफेद है राजस्तान के हमारे चिन्वे मिसन कानेक मंदिर भी है खुद गुरुदर जाते थे चॉइस करते थे विदेश बेजा जाता था विदेश में अनेक है मुर्तिया और कहें के सफेद है मारवन हमारे पटियाला में बगवन राम और लक्षमन सीता है वो सफेद बारा कभी में आईये और या तो कभी हम कैम करेंगे तब आईये वहां 20-22 लोग रह सकता है और बाकी डिवोटेश के हूजये तो एक इन्डर नेल मय तो और में बताने के लिए इतना बुड़ रहा है इनके मूर्थी है इंद्र नेल मड़ियत अंगे अंगुली एक्टीवन अंगुली का मूर्थी है। अरतन कहीना कहीं तो मूर्थी हो नहीं पड़ेगा। तो बगवान ऐसे हैं। और जीवनत हैं, चेतना युकत हैं। श्वर्ण पद्म के उपर बेटे हैं। और आगे है बो सुन्दत, उनके दर्शन से समस्तताप जो है नस्ठ हो जाता। ऐसे बिद्यापती ने बताया। जो मीटिंग चल रहा था, अब राजा ने डिशाइड कर दें। कि मैं कुछ आपको, सबको राजी ने डिकलेर कर दें। सबसे लिया तरहन कियां, पद्यापते से सुना। क्या डिकलेर किया? उनने एक डेसिशन लिया। क्या decision लिया दखिए, slope number 11. केते हैं, राजो चित्त सम्रत्ती को लेकर के में सोर्चराम वहीं जाओंगा। कथा है इसे, यहाँ पर भी, पुत्र को राजय बना दिया, अपना। और अप्शन दे दिया। कौन-कौन उज्जेंग छोड़ना चाहते हो। बड़ा डिफिकल्ट है। कौन-कौन उज्जेंग छोड़ना त्याग करना ग्रेश्ट लोग है। और राजा का प्रती डिडिकेट बुथ थे। जो कर्मचारी है, जो रहा था। बहुत लोग हाद उठाय होंगे, यहाँ बताय होंगे के साम जाएगे। उन्हें का इसको छोड़कर वहां में राज्य बनाऊंगा। यहाँ जो मेरे पुत्र राजा बनेगा, उनके साथ जो जाना चाहते हो। वहां भगवान का रूप दर्शन करना। और वहां में दर्शन करके, वहां ही सेवा करके में रूँगा। अगर किसी को आना है आ जाईए, तो भूद लोग राजी हो गए। अफसना। अब जैसे समुद्र में हम लोग गए थे न किनारे को। सब लोग गए। तो एक दो ने गए। तो तो उसनान भी एक दो ने किया है। सब उसनान ने किया लग लगगा। तो हां उसनान किया है। एक दो गिरे हमारा पंकज ने भी किया है। कुछ लूप कहीर के समझे आप करोगे। मैं रेड़ी भी वह आ ख्लास है मेरा। और करने के लिए इंट्रेस्टेड है तो चलो एक डेट दे देता हूं, अफसना, पास में है, तो कुछ दिमेरिट होता है, कुछ मेरिट होता है, दिमेरिट मालूम है कर रूम के बार है, और मेरिट है कि आम लोग सीविज के पास में है, और कहीं रहे हैं तो पूत दूर होता अब पैदल वाकिक, तो जिसको जिसको करना है, दो तरीको ख्लास नहीं है मोनिंग, शाड़े पांच बजे आप निच्चे आजएए, हम जाएंगे, सनान के ड्रिस ले करके, वहीं सनान करेंगे, फिर बात फों में करना पड़ेगा, पिर नम्किम पानी है, है न, वहां जल्दी आएगे, साध बजे हम लोगं को नस्ता खा परके, चिल्का के लिए जाना पड़ेगा, there will be no morning to us on that day, एसलिए ये बता दिया आप, अफ्षनल, कोई कंपल सरे नहीं है, अफ्षनल, जिसको आना है, साड़े पांच बट होगा, तो में निकलोंगा, जिसको आना है, और इसमें कोई लेडिस और जेंट्स और लगलगे मत समझना, आप उसमें सरीर से उर्दो आना पड़ेगा, राम से स्नान करो फिर, वहाँ चेंज भी ने करना, अना है आई पर, ये बात, अफ्षना, हमने भी अफ्षनाल दिया राजा के ना पे, तो वो जो इंदर दुने पूरा अफ्षनाल ले दिया, यहाँ अना हम स्नान की बात कर रहे हैं महाँ तो उन्होंने का राज्यों को छोड़ना, सब लोग उड़े, स्वर्याणगता तो मांग बहुत करती हो, हमने एक सेकंड में पकड़ लेते हैं कौन क्या करता, एक तो उपर बेटते हैं ना, और म आप अपने खोशी को जाहिब मत करो, बुद्रे को पड़ोस को, ब्लास मिनोत करो, बाद में करो भी, तो पड़ा सुंदर महा, उन्होने क्या कहा देको, पड़ा क्या हमने, क्या बोला, सरवात्मना हम यास्यामी राजी, पड़ा ना, इसको, जीव समृद्यना, तत्रा बा करेंगे, यहीं पर, बात कर रहे हैं उच्छे में, कहते हम वहीं जाएंगे, जिसको जाना आजाएंगे, पूरा दुर्गा आनी चाहिवा चाहिए, पूरा दुर्गा आदी करेंगे, ठीक है, अब इसी समय, क्या हुआ, सब तेयर हो गया, नारत जी आगे, यह जो स्लूक है और कही दूंगा, कनेक्टो मौरीं क्लास, कैसे बोल को, जो वहीं पढ़ा हमा में, बारा में, जो आज स्लूक महीने बता है, इसलिए बारा तेरे छोड़ी दू, नारत जी, अभी कहानी बता देता हूं, उस समय कहानी नहीं बताना है, नारत जी बद्रिना था है, तो नारत पास में ही फिर भी आटो पकड़ रहा है, तो बहले हैं, आटो मेल रहा था है, पकड़ लिया, कुछ दिया होगा उसको, नारत जी पस एक खड़ा हूं था, पस वोई पहन लेता है था है, और कहीं भी आकास मार्गों है, कहीं भी चले जाता है, कान्या बद्रिना था, तक रहते थे, ये भागोध प्रवच्च्छन ओना ने रहता है ने डेध वियास जी को में दिया, ये पुरानी बात है पहले, ठीक है, ये सकत्म मन्वंतर, अभीू भागोध प्रवच्र के बात चल रहे है, तो नाराजी आके दर्सन किया नर नाराओन तो पहले ये मन्वंतर दर्शन करने के बाद तुरंत एक ट्रंकल आया, इमर्जन्स कॉल आया नारजी को, कौन फादर, गौड़ फादर बलते है ना ब्रह्मा, कहते है नारज ना, तो यह सो बिचार तरंग में हो जाता है, कि तुम इंदर दुमने के पास जाना, तो यह नारजी तुरंत इंदर नारजी को देखते ही, कितना सब सेवा कि आप, उसा बताया था, तब यह दोश लोग है, जो हम कल मौनिंग भी देखेंगे, इसको मैं छोड़ रहा हूं, कल देख लेगे, उनने जो सबेरे जो मैं इतने बताया था, कि मन ग्रेस तक भाग गया है, कोई साधु आएगी, तो नारजी आते हैं, यह दसमत है सुरो गया, उसमें उपदेश है, अब आगे क्या वा सुने, नारजी रुखते हुए, कहता ठीक है, मैं तुमको लेके जाओंगा, क्योंकि मुझे पिता जी ने कहा, जब तक इंद्रदिम्न प्रतिष्टा ने क्या है, यू बी देर, तुम र होंगा, और स्पष्ट भी बता दिया, पिता जी ने भेजा है मुझे, यह अगर चीज ना, एक भगवान के एक दिवाइन कनेक्टिव से होता है, एक संयुक से होता है, अगर आप अनुभब करेगा अपने जीवन में, आप दिखोगे, क्या आपके आना, आपके जाना, बेटा, बेटी के सादी, कुछ भी, साब डिवाइन कनेक्टिव, डिवाइन इह दिखने की चीजे, इह अनुभब करना, तो नाराजी बोलते है, पिता जीने मुझे बेजा में यहा रहूंगा, तो उपदेश को हम सभरे देखेंगे, अब क्या होआ, चल पड़ते है, अब तेयार होते हैं, तो नारजी खूद जोतिश आचारे, उनने एक दिन तेथी को देखा, डिकले में हो गया, समर के अंदर उत्सा है, अब चली हम एकेन भागवत और रामैन में आते हैं, यहां में उत्सा है, रामैन में उत्सा है, मगर दुख पुर्ण, विरह का भगमान र पुर्ण, उनके पीछे-पीछे चलते हैं, उत्सा है, एक्साइटए हैं मगर दुख के साथ, फिर भगवान क्या करते हैं, रात में पहले दिन तमसा नदे के किनारे स्रिल्ले वेर पूर जाते हैं, वहां रुखते हैं और भगवान कहते हैं, इनके उत्सा होना चाहिए, ख बोस्ट होना चेह, मगर एक भाभुक्त के साथ नहीं होना चेह, उनका अपना जो करतव भी है, जो रिस्पॉंसिबलिटी है, ओके एक प्रजा के नाते रहना चेह, और वो क्या किया, राम के प्रतीन प्रेम के करन भाभुक्ता हो गये, भावना हो गये, सपोज यहां आप डे स्वामी जी हम लोग का जगन्नात प्रशाद खाने के इच्छा है, पहले से प्लानिंग है, डीपी बोल रहे थे, हम लोग गुरुवार के दिन, आज मंगल वा रहे, गुरुवार के दिन प्रशाद आएगा, रात को ग्लास के बाद, वहां जो हॉल है, निच्छे वाला अगर पिलकुल गोई बैठ नहीं पाएगा, इन भी इंपोसिबल, दन छे साथ छेर रखा जलेगा, उस छेर में आप बैठोगे, आपका हाथ लेकर के खाना पड़ेगा, यह दिया में, यह जो डाइनिंग हॉल है, वहां नहीं होता है, होगा नहीं होगा, पुरूल है, पतल में, और एक दूसर को खिलाते हैं, मेरे तो बच्च्वन में कभी होगा, जो प्रमचारी बनकाया, कोई एक माह मुझे लेका ही ती, और हम दोनों थे, और एक थे, कोई परिवार, बैठे, फिर एक ही पतल में खाया जाता है, फिर वो मुझे खिलाया, बैबोल को खिला अलग आनंद, जोटा है, कोई भी आया तो, और कोई खड़ा है तो उसको भी देना है, ठीक है, तो यह संस्कार है, आपको पता चलेगा, यह प्रवचन के समय अगर टाइम मिलेगा तो मैं उसका भी मत बताऊंगा, महा प्रसाद की महाद में वर्णन है, ठीक, मैं यह कह रह आब उन्हेने तिठी किया, सब लोग निकले, सब लोग, जो नरतंग ना लोग, घोड़े वाले, रत्र वाले, सब लोग, पालकी में और उनकी घे, हिस्टम देवी है, उनको भी पालकी को मैठाए गया, नारज को फोर बैढ़ाय गया, राजा बैठे पालकी में, तो इस प बिद्यापती ये नारण जी तो खूद जानते हैं, रास्ता, he knows everything, उनकी ही अनुसार, और बिद्यापती अभी-अभी आये हैं, फ्रेस, रास्ता बताओ, तू बता रहे, same style है, वो आये, कटक आये, जेसे जेसे बताये गया है, अब एक जगा पर, जहां निला चल, यहां पर अब आस्पास में उनने अपना तंबू, टेंट, दुप तुरंड बन जाता है, बनाया इसे एक होल भी बनाया, राजमंतरी लोग भी आये हैं, जब के अंदर भावना है, सोती ये सथियों की बाद है, पहला मन्झमंतर के सथियों गजवदी महाराश बोल रहे थे ना प्रपिक आएगा तो मैं बत्ता हूँगा। सब पहला मनवंतर के बाद सब कुछ पूगया पेठे हैं। एक धूत आया। और का कि हे राजन उद्रदेश के जो राजा है। उद्र मेंने सविरे बताया था उद्रदेश। और जो कल बताया था, सविरे बताया था। पूणी सा उद्रदेश। उसको उद्कल देश अभी उद्कल बनतेश। कलिंग उद्कल एक्स्प्रेश है। जब यह लोग आ रहे था कलिंग उद्कल यह बोल रहे था। राइट टाइम है। तो मैं हस रहा था। कलिंग उद्कल कभी भी लाइट टाइप नहीं होता है। और आपनी इचे गुंदा कर रहे था। पूद्धा, जो उच्छा हो है। तो वह है उद्कल, कलिंग भी है उद्कल भी है। दोनों नाव। तो तुरंद खबर दे दिया कैंका उद्कल देश के राजा है। तो उड़गे हो। इंद्रदम्ना। इंद्रदम्ना चक्रवर्ति, सम्राठ चक्रवर्ति है। ब्रह्मा के 5th generation है। स्टार्टास के दृष्टि से इंद्रदम्ना बहुत बड़ा है। वो एक स्टेट के राजा है। वो लाइक प्राइम मिनिस्टर प्रेशिडेंट है। अगंड भारत का वो राजा है। राजदा ने राजदा ने अबंति का उज्जे निती करई। ठीक है। तो वहाँ पर देखना भगवान राम ने भी यह सकिया। यह जो पहले परास्त कर देते थे उनके अधिन में होता था। भगवान ने परास्त किया स्रिलंका को। मगर अधिन में ने रखा। स्वतंत्र दे दिया। किश्केंद्या बाली को परास्त किया। सुगरिव को दे दिया। स्वतंत्र दे दिया। यह भगवान की सहली यहां पर भी ऐसी इंद्र दम्ना सर्वस चक्रवर्ती है पावरफुल है जो पावरफुल होता है वो सब उनको सम्मानते हैं अब उने सवतंत्र दिया तो उतकल में प्रदेश सवतंत्र था जब राजा खवराय आये तो वो खड़े होगे उनका आसम दिया अब उन्हें क्या है बताइए तो उन्हें दुखी मन में थे कहते हैं कि हमने सुना है नीला चल परवत में जो भगवान विष्णू थे पुजर उसको तो कुई दे उन्होंने भी देखा नहीं था देखो खन जंगल में उनके अंदर भी सास नहीं हो और कहा है सुना था सुरती कि अंदर भगवान है और कही से जाए जंगल था और वो जो भी नहीं गए उनके मन में भावना नहीं आई आई मैंने सुना है वो धूल धुसरित होगे अधर सोगे भगवान तो बहुत दुखी हुई अब केसे हुगा सुनले जो कहाने रोज देवता लोग आते थे आरतियादी करते थे भगवान को और लाश को प्राथना करते थ भगवान करते है जब धान करते थे सब दिन हो आज कि दिन है जज दिल विद्ध्यपति चले गए और विश्वा विश्वभ जानते है कि अभी कुछी दिन में भी हो जाएगा गो तो जिस सूर्दिन विश्वभ से नहीं गए थे संधिया का समझ या थो जाकर क aur कि वापसा पुजा करते हैं, ध्यान करते हैं अनुभव क्या है, धूम, हवा आ रही है, चंजावत हवा, धूल आ रही है, आंग बंकिये, और ये सब धीरे धीरे हवा बंद हो गया, जब उन्हेंने खोला भगवान नहीं है, अदरशे कौन, विष्णु नहीं है, लक्ष्मी नहीं है, ब सब आलू है, सब कभी कभी, 2013 में सब चारधाम का होता था, वह था, उसमें हम लेके गए थे, केदर नाथ का हो गया, हम लोग पुरुद्र प्रयाग में थे, सब भागवान करपा है, केदर नाथ मंदिर जैसात है, बाकी, शंकराचारी के मूरती भी गही, तभी फिर बनाए वही अभी योगी राजी बनाया, ऐसे होता है, आप विदेश्मा की देखों के बरफ ही बरफ हो जाता है, सब तूट जाता है, तो ऐसे जो भगवान थे, सब अध्रिश्य हो गया, मालक्ष्म ने पहले ही पताए देथा, आप देवतालों को रोने लगे, हम रो जाते थे, आपके दर्सन करते थे, पूजा करते थे, तो यह कैसे करेंगे, तो एक आख्यास बारे ही, देवतार गुण चिंता मत करें, यह भगवान की इच्छा है, भगवान की लिला है, और तुम लुग जाओ, ब्रह्मा के ही फिप्थ जनरेशन के एक राजा होंगे, वो जो आएंगे तुम को रिक्विस्ट करेंगे, फिर तुम आना, मंदिर निर्मान में तुम मदद करना, तुम लोग, क्यों तुम ने, तुम लोग, दरता, सूरिय, चंद्र, दिक्पाल, पवन, अगनी, आदी, तुम लोग, चले जाना, तुम चले गए, अब विश्वा में सुन एक्स्टेटे आया होंगे, देखा क्या रहे, भगवान ही नहीं है, उनकी हालत क्या होगी, सोचो तो जो रोज मुजा करते थे, लेते थे, उन्होंने भी अपने सरेज को त्याग किया, सबरी का जई से, दर्सन हो गया, त्याग किया, अर्जुन की भी हलत यह हुए, जब भगवान चले गए, वो इतना धुर्बल हो गया, विक हो गया, बोल भी रहे, कि आपके बिना मेरा कुछ नहीं है, द्वारका के जंगल के भीन लोग इनको परास्त करा दिया, लेने ही पाए, धन सब चले कुछ रानियों को बच्चों को ले करके अधस्दिनापुर आये, सब तो द्वारका जल गया, मने दुख गया, यह बात ही, फिर बात में उनने ही प्रतिष्ठा करवाया, तो इस पर करके बात हुई, फिर उसके बात क्या होगा, अब जब सुना, राजा, उतकल राजा ने क तो बहुत दुख्य होगे, आप देखना, क्या स्लोक पढ़ना, पंदरा नंबर, यह जो चोदा नंबर है ना, वो नारजी को बोल रहे है कि सत्संग, आपके जैसे संत्य की क्रपा से मैं धन्या हो गया हूँ, इसलिए बारा तेरा चोदा को मैं छोड़ रहा हूँ, सब ले अच्छना दस्ते भूपा, आंपूरिशा क्रस्ते गूः, सबिख्णं प्रायस भं, विख्णंते चस्भं पंसा, पुनर्भाग्यावताम्रपा, यह नारजी को बोल रहे है, और गुद, इंदरा न सुंते उर पुदास्वए? उनका मन दुख भी हो गया, सोचे कि क्या फाइदा है, तो जब उदास हो गया, तब उन्होंने कहा कि देखो, हे राजन, तुम उदास मत हो, और मा भूद, बिशादस्तेल भूप, सभिग्नम प्राहयसर सुभ, आप एक सुभ काम करने के लिए आए हैं, भगवान का दर्शन क करने के लिए आए हैं, और यहां रहने के लिए भी आए हैं, और भगवान का काम के लिए आए हैं, समर्पन के दर्श्टे से आए हैं, भगवान के काम हैं, उसके लिए आए हैं, इसलिए आपको दुखी नहीं होना चाहिए, और वो अभी बोल रहे हैं, कि अब दुखी हो क कि क्या बोल रहे हैं सुनी कि मेरा जीवन खराप लिया है मेरे परिष्टाम सब व्यर्थ हो गया है वो बता रहे है और संसलेस हो गया अर्था जिसका पुन्य है वो पुन्यवान असुप के समय धायर्य रखना धायर्य रखना है और पुन्य के कारण फिर हो जाएगा अब आप एक्जांपल कल जबा आप आए उसना कोच रूम यह से हो थड़ा सा आपको डिस्टरबंस हो गया और आप सेटल हो रहे हो ठीक है तो आपको मुख्य लक्ष क्या है भगवान का दर्संग सत्संग फिर उसके बाद धिरे धिरूर शान्त हो गया इसी प्रकार नाराज कह रहे है तुम्हारा सुनते ही राजा से तुम दुख्य हो गया सुचो तब एक धरसंग करने के लिए सब कुछ त्याक किया राज्य त्याक किया।2 यहां निकले, वही भी दर्सन नहीं कर पा रहे। कहते हुआ आगे तो मैं बुलूँगा, मुर्चित भी हो गई। बात करते करते हुआ मुर्चित हो गई। सेंसलेस। फिर नारज ने पानी मंगया। लिखा है, नारजी उनको प्यार दिया। यह गुरू है। उनको पंखा किया। सेवक सेविका लोग आ गए, तुरंत पंखा किया। फिर क्या है, नेक्स्ट श्लोग दिखना। प्राणान रक्षन्रपतेहे। प्राणान रक्षन्रपतेहे। जानन तत्र सुभायतम। सुपिराजाचिरां संग्यां। लेभेयत नेरनत तमेहे। प्राणान रक्षन। उनने रक्षा किया कों नारजीने। इंद्रदुने के प्राणाहान। जिवेत चल रहा है। सांसे चल रही है। कभी-कभी घटना घडजातेहे। हाटाटक तो नहीं हुआ। प्रांत बन नहीं हुआ। तो उनने पानी दिया, पंखा किया, मंत्र गाये। मंत्र में पावर कोले। भागवत में वेशे ही है। नारत जी जब भक्ति के दो पुत्र थे। ज्यान और वहरा के। उनके गोद में ही सो गय थे। उनने मंत्र किया। उड़गे फिर सो गय। मंत्र में जोगे। मंत्र में पावर। भागवत सुनाय। तक उठे। यह भागवत कि महिमा। तो नहरज जी ने रख्षा किया प्राण की वर संस से आ गया। लिखा पर सवपी रादा चिरावन संग्या। चिरावन संग्या शए है जुद। और ले भे यतने अर्नत्माइले संग्या। संग्या ले भे संचले साग्या, उसके बाद पढ़ना ए गुरुदेर, क्या मेरे गुरुवजन में कुछ पाक था क्या, कि मैं भगवान का दर्सन नहीं कर पाया, ये विद्यापदी तो भगवान है, विद्यापदी आये थे ना, तो ये तो भगवान है, उन्हें ने दर्सन क्या, और मैं दर्सन नहीं कर पाया, तो जो घते हैं नहीं, कुछ भगवान के एक अलग लीला है, उनका अपना एक स्कीम है, उनका अपना एक प्लान है, माक्रो का एक, डिवाइन का एक प्लान होता है, डिवाइन प्लान, इसलिए उसमें चलो, जिनता मत करो, इसलिए चलो और आगे देखो तो अब आगे जब चले उपर तो कहते हैं नारजी ने सब दिखाया यह जगा जहां भगवान थे यह जगा यही पर ही भगवान अद्रश्वर तुरांत इंदर दम्न प्रणाम के दंडवत को करके आप कितना वो जगा प्रशिद्धे यहीं पर ही मंदिर बनेगा पकाश बनी होई चले थड़सा रामचिर्ट माराश में जा रहें क्या बगवान राम दितिय दिन पहला दिन तमसा नदी दितिय दिन स्रंगवेरपूर में रहें स्रंगवेरपूर गाउन नेगे बारी रहें चिन सबाव रक्षे के नीचे डाली पत्ते लाकर के बिच्छाने के लिए कहां और बिच्छाया गया भगवान ग्राम स्वे पाता सीता उनके पेर के दबाने के बाद पेर के परश्चरण अपना सिर रख करके शोगए तोड़े से दूर में लक्षमन जी बीरासन में खड़े रहें अब आता आगे बढ़िये भगवान चल पड़े नेक्स्ट टे वो जगा है भरजी जब आये तब दिखाया उनने कि इसमें सोय थे तो परजी पूरा प्रणाम करते दंड़वान के जे जगा पर भगवान सोय हुए है ऐसे यहां पर यह बात की बात है इंड्रदमन पहला तो जगा देखकर कि यहां पर इतने बगवान थै दंडवद प्रणाम करते एयन है फिर उनको आकाशवारी होती है आकाशवारी है उसके पहले लिंगराज मंदिर में भी आकाशवाणे बगवान संकर ने किया तो सब दर्संद किया कि हे इंदर दिम्न, तुम भगवान का दर्सन करोगे, एक अज्या अश्वमेद यज्या करो, यहां पर है कि इंदर दिम्न सरोवर है, अब निर्वर करता है आप लोगों कि क्या करपसिटी, कितना चल पाओगे, क्योंकि बस को तो रख देते हैं, फिर जाना करता है, पैदल कि इंदर दिम्न सरोवर है, तो करने के लिए बताया गया था, और आकाश भानी हुई, यह जो जगा है, हे इंदर दिम्न, तुम ही यज्या करो, लिखावार देखना, पड़ो, इंदर दुम्न सैधानिं, इंदर दुम्न साइधानिं, क्षेत्रे स्री पुर्शो तमें, इंदर दुम्न इसी इदानिक्षेत्रे पुर्शो तम में अश्वमेद सहस्रयक्य करना है, और यही पर करो, और भगवान कहां पर थे, किस रूप में, वो बता रहे हैं, इसी बीच में, जब रास्ता में, एक मिरकल हो, जब मिरकल होने से ही, चमत कर कोई नमस्कार होता है, और जैसे, दुबाई में पानी आ गया, तो एक मिरकल है, भगवान आए, तो पानी भी लिखा है, फिर यहां प्रतिष्टा से पहले क्या कैसा, वाइरल हो रहा था मेरकले, नाग देवता आए, उसूर भी आए, फिर वो रीच भी आए, रात में, अयद्या में, इसकार थे, भगवान के, आगोल का सारा प्रक्रती ही, शचेत होगे, अभी व्यक्ति है, तो यहां पर क्या हुना पता है, रास्ता में जाते समय ही, तुरंत एक दिखा दिया सब, अभी बहुत बड़ा जगा था यह, एक जगा पर, एक मुर्ति दिखाए दी, निकला, निकले खोदे, तो देखा कि एक पुर्षव सफेद, तो मुर्ति निकाले, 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 तो यह क्या है, तो नारण जी के यह भागवान निशिग है, निशिग भगवान, भगवान के अवतार है, गुल्डिचा मंदिर के पास निशिगा मंदिर है, उन्हें ने बनाया, तो आप कहते हैं, सुनो, आप चलो, मैं आप यहाँ पुजा करके लेकियाता हूं, पांच दिन लगेगा, और विश्वा, मित्र बने, जो विश्व करमा है, उसके जो बेटा है, वो आएगा, घटक, उसका नाप, सब पुरारण बरना नहीं, निशिंग भगवान के लिए मंदिर बनाओ, मैं भगवान के लेके आता हूं, पूजा करके जीवन निया, साधी, पूजा करके आते हैं, तो कुछ ब्रामोन को रखाओ गा हूं ने नारज जी, अब इधर आकर के, जब पहुंच र करना है, तो अटोमेटिक एक मिस्त्री है, अपने वो राज मिस्त्री सब सामान लेकर के खड़े, उने का, हे राजन, स्वागत है, मैं विश्व कर्मा के बेटा हूं, घटक, सुगोटक, आप के आदेश होने से, यहां एक नशिंग मंदिर बनेगा, जो नारज जी लेकर आ कि इसको कुछ करना नहीं पड़ता, सब सेटिंग है, अभी रामलाना तीन सो पचास साल के बाद, कितने घटना है, घटी, क्या क्या नहीं हुआ, और यहां पर होना था इस बार, और इनके द्वारा होना था, और हम लोग के बागियों भी दरसल करने के होना था, कुछ हैंगे कुछ लोग दिवी में देख रहे हैं, कब लाद है, लाख लाख, हर दिन के चार पांस लाख हो जाते हैं, पहले तो तो तीन चार दिन ने था हो, बाइस के बाद, तेश तर एक चोधी से था, पांस लाख टप हो गया था, क्रस हो गया था, यह सब को डिवाइन है, इतने ही भक्ति उमण रहे हैं, तो यहां पर वेवस्तारों मंदिर बनाया, पांड़ी में ही मंदिर बन गया, उदर और देखा है बेटे कि एक आवाज आ रही है, घंट्या बज रही है, शंक दोनी हो रही है, जैकार हो रहा है, तो तुरंत इंदर दुने क्या है, वही ना अरजी लेक्या रहे, तो ना अरजी, तो उन्हीने बताया थे तुमको यहीं पर मंदिर बनाओ और बहले क्या रहे है, जैकना पढ़ना मेरे बाद में, शो कितना नंबर, उनेश, यस्यमूलाद प्रतेच्यामे, रसिनस्या उत्तरे न्रपा, अतिष्कन्माधव यत्रा, चतरमुर्ति धरोविवो, यह जो जगा में तुमको दिखा रहा हूं ना, नरजी भूल रहे हैं दर दिमने, यहीं पर ही भगवान है, अपना सरीर उनने अदर्शे कर लिया, मगर भगवान सामन्य रुप में है, यहां पर ही, चतरमुर्ति के रुप में, भगवान कहीं छो सदुन निराकार, निर्गुर्ण निराकार, निर्गुर्ण निराकार रुप में सब जगा पर है, अब भागवात्मा यह तोड़ा समझे, ऐसे राजसवा है, संध्या के समय है, भगवान को मनता भी नहीं है, और इसका कंटक है, उसका बेटा भगवान का हकते है, उसको समझाने पर भी मनता नहीं है, खड़ा किया उसको, मैं तुमको बोलता हूं भगवान, विष्ण का नाम नहीं सुनो, तुम फिर कर रहे हैं, पिताजी, वो डायलेक बड़ा सुन्दर है, पिताजी, भगवान का नाम लेने से मुक्ती होती है, फिर और बुश साहता है, कि बढ़िया से बोलता है, निरुपी को के, तुमको ढर डर नहीं लगता है, तो पिताजी, क्यों डर लगेगा, क्यों भगवान ही सर्वत रहे है, सब भगवान करते है, भगवान हमारा है, हम भगवान के है, डर क्यों लगेगा, ऐसे बाते करते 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 केते, तुम भगवान को देख रहे हो, हाँ, तो भगवान को देख कि अगर तुझे दिखाई दे रहा है अगर तुझे दिखाई दे रहा है भगवान इसमें है अब मैं मालता हूं पर के उपर उठा गधा त था इस तम्ब को खंबे को एकसी गधे में डाना खंबा दो भाग हो गया उसमें से अगमान रसिंगवतार आगे सब्धित हां तो निजबृत्य भाशेतम भागवत में या है जट का इर्थ सुनो सथ्धित हो तुम है सब्धित हां तुम है सर्टिय बात रखने के लिए किसे निजव अपना देख दा सेव्क भक्त प्रला्द भक्त बिधान और और भक्त प्रल्द काढ़ इश्में इस में देख रहा हूं प्रकट की सकत हुल कि आपने की आपने कि तुम जो बर मांगरे होना तथास तो उसने मांगा था इस मनश्य नहीं मारेगा है पसु भी नहीं मारेगा तो यही ब्रह्मा की विबाथों को सत्य करने के लिए ना मनुष्य बनते ना पसु बनते हैं, ना ब्रगम न मानुसम वरम्त नरशिंग बनते हैं, अचि यह जगन्नात, भगवान आएंगे, उसमें नरशिंग भगवान क्यों आए, क्योंकि नरशिंग भगवान सिकुरिटी ओफिसर है, चाहिए कुछ गड़बन न हो जाए, इसलिए आप देखना नरशिंग भगवान वहाँ है, सिकुरिटी ओफिसर के रूप में, कड़न करते हैं, सिकुरिटी करते हैं, ऐसलिए, फिर आगे बढ़िये, उसको अब बोलते हैं, कि फिर कल हम भगवान के जो प्रतिष्ठा, भगवान के जो बर्मन के सोगा, वो हम कल देखेंगे सामको, कुछ बाते बोल देता हूं भी?